Friends, welcome to Divine Institute. This is Harish Sharma. आज जो हम पोएम पढ़ने जा रहे हैं उसका नेम है द रोड Not Taken. इसको लिखा है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। इसका मीनिंग होता है friend, the road not taken मतलब रोड जिसको नहीं चुना गया या रोड जिसको जिस पर मेरे द्वारा नहीं चला गया। फ्रेंड्स, बहुत सुंदर पोएम है। इस, इनके बारे में बताया गया है। This well known poem is about making choices. ये जो प्रसिद्ध पोएम है वो सेलेक्शन चुनने के बारे में है, जब हम किसी चीज़ को चूज़ करते हैं उसके बारे में है। And the choices that shape us, और जो हम चुनते हैं उसी उसी कारण हमारे अंदर बदलाव आते हैं, शेप उसी के कारण बनती है हमारी, जैसे भी हम होते हैं उस चुनने के कारण होते हैं। Robert Frost is an American poet. जो रॉबर्ट फ्रोस्ट हैं वो एक अमेरिकन पोइट हैं। वो राइट सिंपली, वो बहुत साधारण लिखते हैं, बट इंसाइटफुली, लेकिन वो जो राइटिंग है वो इंसाइटफुली है, अंतर्दृष्टि लिए हुए हैं, प्रेरणा लिए हुए हैं अबाउट कॉमन ऑर्डिनरी एक्सपीरियंसेस, जो साधारण और सिंपल अनुभव से होती हैं और लेकिन वो बहुत नॉलेज वाली, इंसाइटफुली होती हैं, अंतर प्रेरणा लिए होती हैं। फ्रेंड्स, जो हम देखते हैं लाइफ में जो छोटी-छोटी इवेंट्स होते हैं, सिंपल इवेंट, छोटी जो घटनाएँ होती हैं, वो भी हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाती हैं। अगर हम उसको ऑब्जर्व करें, वॉच करें, तो निश्चित ही वो चीज़ें हमको सिखाने वाली होती हैं। देखते हैं, यहाँ पे पोएम्स को रीड करते हैं। There are four stanzas in this poem, each stanza has five line. तो यहाँ पे ट्वेंटी लाइन्स की ये पोएम है। पहला स्टेंजा देखते हैं। Two roads diverged in a yellow wood and sorry I could not travel both. तो यहाँ पे बताया गया है कि दो रोड बटे हुए थे येलो वुड के अंदर। येलो वुड यहाँ पे बताया है, येलो मीन्स येलो कलर की जो पत्तियाँ हो जाती हैं, जब ऑटम सीजन के अंदर <clears throat> जब पत्तियाँ, जब लीव्स फॉलिंग होती हैं, उनका जो कलर है वो येलो होता है, और जब वो सब दूर गिरती हैं तो पूरा येलो दिखने लगता है। तो येलो वुड इसलिए यहाँ पे कहा गया है। फिर आगे अगली लाइन में बता रहे हैं and sorry I could not travel both, और वो सॉरी फील करते हैं क्योंकि मैं दोनों पे मैं नहीं चल सकता, एक है वो, दोनों पे पॉसिबल नहीं है चलना। Next line, and be one traveller long I stood, और एक यात्री होने के कारण मैं वहाँ पे बहुत देर तक खड़ा रहता हूँ <clears throat> क्योंकि अब दो रास्ते हैं उनके सामने और वो जब चल रहे थे तो वो वहाँ पे रुक जाते हैं। And look down one as far as I could, और एक रास्ते को मैं देखता हूँ, जितनी दूर तक मैं उसको देख सकता हूँ उसको मैं देखता हूँ। To where it bent in the undergrowth, और आगे चल के वो बेंट हो जाता है, मुड़ जाता है और अंडर ग्रोथ हो जाता है, आ, आ, दब जाता है, घास और वहाँ पे श्रब्स हर्ब्स उगी हुई होती हैं उसमें वो छुप जाता है, तो अब वो उसको देख नहीं पाते हैं। Next stanza, Then took the other just as fair उसके बाद अब मैं दूसरे रास्ते की ओर देखता हूँ और वो फेयर होता है just as fair and having perhaps the better claim और शायद जो है वो ये जो दूसरा रास्ता है वो बेटर होता है, उससे बेटर क्लेम बेटर होने का वो दावा करता है। बिकॉज़ उसके का, उसका रीज़न यहाँ पे बता रहे हैं because it was grassy and wanted wear grassy ये जो है, ये रास्ता जो दूसरा रास्ता है वो ग्रासी है वांटेड वियर है। अभी इस पर कोई चला नहीं है, इसलिए यहाँ पे घास जो है वो लगी हुई हैं और वांटेड वियर का मतलब होता है चलने के लिए हैं ये लोग, अभी इस पर कोई चले नहीं है ज़्यादा। तो ये इसका रीज़न था कि ज़्यादा उनको जो है अच्छा लग रहा था रास्ता। Though as for that the passing there, जब वो इस पर चलते हैं, वो चलते हैं passing there had worn them really about the same, तो वो बताते हैं कि शायद जो है दोनों ही रास्ते जो हैं वो एक जैसे हैं। ये वॉर्न देम उनको आ, उनके बारे में बताते हैं कि ये दोनों ही रास्ते जो हैं एक्चुअली एक जैसे ही हैं। And both that morning equally lay, उस मॉर्निंग में जो है दोनों ही रास्ते एक जैसे ही थे, एक जैसे वो रास्ते थे सुबह। In in leaves no step had trodden black, और जो लीव्स हैं वो जो पत्तियां हैं वो भी वहाँ पे टूटी नहीं थी, कोई स्टेप नहीं, कोई वहाँ पे किसी ने पैर नहीं रखे थे, इसलिए वो पत्तियाँ भी वैसी ही थी, ब्लैक नहीं हुई थी, टूटी नहीं थी। नेक्स्ट लाइन में बता रहे हैं oh I kept the first for another day, यहाँ पे एक्सक्लेमेटरी साइन का यूज़ किया है, वो विस्मय कर रहे हैं, थोड़ा सा आश्चर्य कर रहे हैं या थोड़ा फील कर रहे हैं कि मैं उस पहले रास्ते पे नहीं चल पाया और मैंने उसको दूसरे दिन के लिए, कभी और के लिए मैंने उसको रख लिया, पहले रास्ते पे, पे मैं नहीं चल पाया। Yet knowing how way leads on to way, अब वो बताते हैं, जान कर बताते हैं कि जब हम एक रास्ते पे जब वो आगे बढ़ जाते हैं तो किस तरह से वो रास्ता और आगे की ओर हमको ले जाता है। जब हम एक रास्ते पे चलते हैं तो वो और आगे हमको लीड करता है। And I doubted if I should ever come back, अब वो संदेह कर रहे हैं कि शायद अब मैं उस दूसरे रास्ते पे आ सकूं, वो जो मैंने छोड़ चुका था वो जो पहला रास्ता, तो अब मैं वापस से शायद ही अब मैं उस रास्ते पे जा सकूँ जा सकूँ, क्योंकि मैंने जो ये रास्ता चुना है उस पर वो आगे निकल जाते हैं और वो रिटर्न होने के लिए वो थोड़ा सा डाउट करते हैं, शायद ही अब उन्हें उस दूसरे रास्ते पे जाना चाहिए। नेक्स्ट है I shall be telling this with a sigh, मैं कहूँगा, शाई का मीनिंग होता है यहाँ पे गहरी सांस लेना, डीप ब्रीथिंग करके वो यहाँ पे बताएंगे कि मैं ऐसा कहूँगा, somewhere goes and somewhere somewhere ages and ages hence, कभी वो ऐसा फ्यूचर में हैंस का मतलब होता है भविष्य के अंदर वो ऐसा बता पाएँगे या ऐसा कहेंगे। एजेस एंड एजेस समय जब बीत जाएगा, बहुत सारा जो समय पास हो जाए, बीत जाएगा, फ्यूचर में वो ऐसा कहेंगे। Two roads diverged in a year in a wood and I I took the one less travelled by. तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि दो रास्ते एक जंगल में बटे हुए थे, दो रास्ते थे और मैं था वहाँ पे, मैंने वो रास्ता चुना जिस पे कम लोग गए थे। आई टुक द वन, मैंने वो रास्ता चुना जिस पे कम लोगों ने ट्रेवल की थी। And that has made all the differences, और उसी के कारण मेरे अंदर जो बदलाव है आज मैं जो भी हूँ वो उसी के कारण हूँ, और उसी के कारण हूँ कि एक जो रास्ता मैंने नहीं चुना था और जो रास्ता मैंने चुन लिया था उस उस डिसीजन के कारण, वो जो मैंने चुना था उसी के कारण मेरे अंदर जो भी परिवर्तन हुआ है और आज जो भी मैं हूँ उसी के कारण हूँ। तो फ्रेंड्स, निश्चित ही ये जो पोएम है वो हमको ये बता रही है कि जीवन में जब हमको ऐसी स्थितियाँ आती है लाइफ के अंदर, डेफिनेटली सबके जीवन में ऐसे ऐसी परिस्थितियाँ आती है कि आपको निर्णय लेना होता है, आपको चूज़ करना होता है, एक चीज़ जो है वो सेलेक्ट करनी होती है, या तो ये करें या ये करें। और फिर आप उसको आप आप जब एक एक डिसीजन ले लेते हैं, जब आप उस रास्ते पे उस वे पे आगे बढ़ जाते हैं, तो फिर आपके पास बहुत मुश्किल होता है कि आप वापस पीछे आएँ और आपने जो छोड़ दिया था रास्ता उसको अपनाएँ। तो जो डिसीजन मेकिंग जो यहाँ पे बताई गई है, this is very important message. Thank you for watching, thank you very much. Friends, अगर आपको पोएम अच्छी लगे तो ज़रूर आप लाइक कीजिए। Please subscribe my channel so you can get my all videos and upcoming videos. Okay, thank you, thank you very much.